नमस्कार आप देखरें न्यूस वीके और मैं हूँ प्रियंका ये नज़र डालते हैं आज की खास कवर पर और यह कोदबाली में उस वक्त हंगामा हो गया जब भाजपनीता अपने बेटे को थाने से जुड़ाने की सिफारिस करने कोदबाली पहुँच गया और हंगामा छोटा मोटा नहीं हंगामा देखकर तो लग रहा था कि नेता जी को किसी का डर ही नहीं है जो उन्होंने कोदबाल तक को धमकी दे डाली जिसका वीडियो किसी न बना कर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया और वीडियो में आप खुद साफ देख सकते हैं कि किस तरह नेता जी कोदबाली में भड़क रहे हैं दरसल मामला औरिया से सामने आया है जहां बेटे को थाने में बैठाने पर भाशपनेता नाराज हो गए और गुस्से से नेता जी इतने आग बबुला हुए कि सीयो के सा आमने ही उन्होंने कोतबाल को धमकी देडाली आपको बता दे कि मामला रंगदारी का था जिसके बाद यह पूरा विवाद हुआ विवाद इतना बड़ा कि बहे जातिये संगर्ष में बदल गया तो बही पुलिस ने रंगदारी मांगनी के आरोप में पांच नामजद और साथ अज्यात के खिलाफ मुकदमा दर्ज कलिया है जानकारी के नुसार जिन पर मुकदमा दर्ज हुआ है बहे सब ठाकुर समाज से आते हैं और मामले में पूर्व जिला पंच्वायत अध्यक्ष दीपू सिंग के बेटे जिला पंच्वायत सदस्य करंबीर सिंग ने सभी को छोड़ने की सिफारिस की थी जिस पर ठाने पहुंच कर दी पूसिंग ने अपना आपाख हो दिया और नेता जी ने पुलिस पर जम कर आरोप लगाने शुरू कर दिया कोतबाली में घंटो यह हाई बोल्टेश ड्रामा चलता रहा जिसका वीडियो किसी न बना कर सोशल मेडिया पर वायरल कर दिया आरोप है कि देर शाम शहर में कुछ अराजक तत्वों ने कई लोगों से मार पीट की थी जिसमें रंगदारी ना देने पर मार पीट की बाद स जानकारी के अनुसार डर के कारण बहे हर महिने रंगदारी भी दे रहा था और इस महिने रोपे ना देने पर 50 से 60 लोगों ने उनके गेस्ट हाउस के करमचारियों के साथ मार पीट कर दी बिवाद में फाइरिंग करने का मामला भी साम दे आ रहा है जिस पर कोतबाली पु पूरे मामले में जब हमने अपर पुलिस अधिक शक से बात की तो उन्होंने कहा कि वीडियो को संग्यान में ले लिया गया है और वीडियो की जाँच के बाद ही उस पर अवश्य ही कारबाही की जाएगी सोशल मीडिया पे एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें और रहिया जिले के पूर जिला पंचाइद अधिक श्तीपू सिंग द्वारा थाना कोतवाली में बैठ करके थाना बरभारी कोतवाली साथ अबद्रता की जा रही है इस वीडियो के संग्यान लेते हुए मेरे द्वारा अपर पूलिस अधिक्षक और एया के एक जाँच दी गई है और जाँच के आधार पर जो भी जाँच में तक थे सामने आते हैं उ सनुसार इस प्रक्रण में आवशक विदिक कारवाई की जाएगी और एया से विपन मित्तल की रिपोर्ट